Hello friends, welcome back to your channel Fitness Matter. Today we are going to do exercise for diabetes. तो आज हम इस वीडियो में कुछ आसन करेंगे जो हमारी डायबिटीज़ को कंट्रोल करने में और उसे ख़त्म करने में हमारी मदद करेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। जैसा कि आप सबको पता है कि 100 में से 90 परसेंट लोगों को बहुत ही ज़्यादा high sugar है, यानी कि डायबिटीज़ है। तो सबसे पहले हमें ज़रूरी है कि हम अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल में करें। आपको मीठा छोड़ना होगा, आपको प्रॉपर नींद लेनी होगी, नींद के साथ साथ आपको अपना स्ट्रेस लेवल भी कम करना होगा। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो सबसे पहले आप दंडासन की पोजीशन में बैठ जाइए, दोनों पैर एक साथ करिए। पहले राइट वाला पैर पीछे ले जाइए, फिर दूसरा वाला पैर पीछे ले जाइए और वज्रासन की स्थिति में बैठ जाइए। दोनों हाथ आपका आपके घुटनों पर, कमर गर्दन सीधी, श्वास की गति धीमी और सामान्य। खूब गहरा लंबा श्वास भरे और उसे बाहर निकालें। अपनी यथाशक्ति से श्वास भरें और श्वास को बाहर निकालें। अगर आपके घुटने में तकलीफ़ है तो इस आसन को ना करें और सीधे बैठें। जितनी देर तक आप इस आसन को होल्ड कर सकते हैं, कम से कम 10 से 15 सेकंड के लिए यह आसन ज़रूर होल्ड करें। खाना खाने के बाद वज्र आसन ज़रूर करना चाहिए। आइए करते हैं दूसरा आसन जिसका नाम है Mandukasana. दोनों पैरों पर बैठ जाएं जैसे हम वज्रासन की स्थिति में बैठे थे। दोनों हथेलियों को सीधा करें, अपनी हथेली के बीच में अंगूठा रखें और उसके ऊपर उंगलियों को मोड़ दें। श्वास भरें, श्वास बाहर निकालें। श्वास बाहर निकालने के बाद आपका पेट बिल्कुल अंदर चला जाएगा। अपने नकल्स को यानी कि अपनी उंगलियों को पेट के यानी कि नाभि के पास रख दें। अपने दोनों हाथों को रखने के बाद जेंटली प्रेस करें और श्वास छोड़ते हुए नीचे की तरफ झुकते जाएं। जितना आप झुक सकते हैं उतना झुकें। अगर कमर में बहुत ज़्यादा दर्द है तो इस आसन को ना करें। अपना माथा, नाक सब अपने फ्लोर से या फिर मैट पर रख दें। जितनी देर आप श्वास होल्ड कर सकते हैं उतनी देर इस आसन को होल्ड करें और धीरे धीरे श्वास भरते हुए ऊपर की तरफ वापस आ जाएं। खूब गहरा लंबा श्वास भरें और गहरा लंबा श्वास बाहर निकालें। पहले उंगलियां खोलें और उसके बाद अंगूठे को भी खोल दें। आइए इस आसन को एक बार पीछे से करते हैं कि किस स्थिति में आपको बैठना है। पहले राइट लेग मोड़ेंगे, फिर लेफ़्ट लेग मोड़ेंगे और दोनों की हील के बीच में बैठ जाएंगे। पीछे से पैर के अंगूठे मिले हुए। दोनों हाथों से फिस्ट बना लें। पहले अंगूठा फिर उंगलियों को मोड़ते हुए श्वास छोड़ें और झुकते चले जाएं।
कमर बिल्कुल सीधी, आप अपनी हिप्स से अपनी हील पर बैठे रहेंगे और श्वास भरते हुए वापस से ऊपर की तरफ। आपके कंधे बिल्कुल सीधे, आपकी नाक, माथा, पूरा आगे का चेहरा आपके मैट पर या फ्लोर पर। जिस स्थिति में आपको कंफर्टेबल हो, जितनी देर आप अपनी श्वासों को रोक पाएँ उतनी देर रुकें और उसके बाद धीरे धीरे श्वास भरते हुए वापस ऊपर की तरफ आ जाएं और उंगलियां खोल दें। आइए चलते हैं तीसरे आसन की तरफ, जिसका नाम है Gomukhasana. दंड आसन में बैठें, पहले राइट वाले पैर को ऊपर से मोड़ दें, फिर लेफ्ट वाले पैर को मोड़ें, दोनों हील को अपनी हिप्स के अगल-बगल लगा दें। घुटना एक के ऊपर एक रखें, कोशिश करें कि आपके घुटने एक के ऊपर एक हो। जो पैर ऊपर है उसी हाथ को ऊपर ले जाएं और जो पैर नीचे है उस हाथ को नीचे की तरफ ले जाएं और दोनों हाथों को पीछे से जॉइन करके खींचें। ऊपर वाला हाथ ऊपर, नीचे वाला हाथ नीचे की तरफ खींचें। कमर गर्दन बिल्कुल सीधी। कम से कम 10 सेकंड के लिए इसे होल्ड करें। उसके बाद धीरे धीरे पहले ऊपर वाला हाथ सीधा, फिर नीचे वाला हाथ वापस घुटने पर और ऊपर वाला हाथ भी घुटने पर, फिर ऊपर वाला पैर सीधा और नीचे वाला पैर सीधा। अब इसी क्रिया को दूसरी तरफ से करेंगे। अब अपना लेफ़्ट पैर अपने राइट पैर के ऊपर से मोड़ दें और राइट वाला पैर नीचे से मोड़ते हुए उसकी हील को अपने हिप्स के पास लगा दें। अगर आपकी हील नहीं लग पा रही है तो आप इसे थोड़ा सा दूर भी रख सकते हैं। घुटने के ऊपर घुटना ध्यान रहे, बिल्कुल सीधा रहे। अब उल्टा वाला पैर ऊपर है तो उल्टा वाला हाथ ही ऊपर जाएगा और सीधा हाथ पीछे से नीचे की तरफ। अपने हाथों से ग्रिप बनाएं, श्वास भर कर रखें, आपकी चेस्ट एक्सपेंड हो जाएगी। जितना हो सके उतना आप रिलैक्स पोजीशन में रहें, ज़्यादा तनाव ना दें, कमर गर्दन सीधी रखने की कोशिश करें। अगर आपके घुटनों में तकलीफ़ है तो इस आसन को बिल्कुल भी ना करें। कोई इंजरी हुई है या नी कैप चेंज हुए हैं तो इस आसन को ना करें। ऊपर वाला हाथ सीधा, नीचे वाला हाथ वापस, फिर ऊपर वाला वापस और दोनों पैर सीधे। अब श्वास छोड़ते हुए आगे की तरफ पश्चिमोत्तान आसन में झुक जाएं। इनहेल अप। अब इसी आसन को एक बार पीछे से देखेंगे कि और हाथों की ग्रिप को चेक करेंगे। यदि हमारा हाथ पूरा ग्रिप नहीं बन पाता है तो किस प्रकार से हमें अपने हाथों की ग्रिप बनानी है। सीधा हाथ ऊपर, उल्टा हाथ पीछे से नीचे। आप ऊपर वाले हाथ को धीरे धीरे मोड़ते हुए अपने नीचे वाले हाथ से मिलाने की कोशिश करेंगे। अगर आपकी ग्रिप बनती है तो ये एकदम परफेक्ट पोस्चर है, लेकिन अगर आपकी ग्रिप नहीं बन पाती है तो आप हाथों को खोल सकते हैं, धीरे धीरे और नीचे जा सकते हैं और अगर वो भी नहीं होता है तो ऊपर और उसे अपने जिस कंफर्टेबल जोन में हो उंगलियों से उंगलियां मिलाए, वो भी नहीं होता है तो आप अपने हाथों से पीछे की तरफ क्रॉल करते जाएं। ऊपर वाला हाथ नीचे और नीचे वाला हाथ ऊपर की तरफ खींचें। इसी प्रक्रिया को दूसरी तरफ से करेंगे। दोनों हाथ पहले धीरे धीरे वापस और दोनों पैर सीधे, उसके बाद उल्टा पैर ऊपर की तरफ और सीधा पैर नीचे की तरफ। उसी प्रकार left hand up and right hand down. Left hand को ऊपर कर दें सीधा श्वास भरते हुए और राइट वाले हैंड को नीचे से कमर पर ले जाएं। दोनों हाथों में ग्रिप बनाने का प्रयास करें। अगर ग्रिप नहीं बन पा रहा है तो आप ग्रिप बनाने की कोशिश करें। कुछ दिनों बाद आपकी ग्रिप बनना अपने आप शुरू हो जाएगा। Gomukhasana को करने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। किसी का Shoulder पेन है तो वह भी इससे ठीक होता है। Gomukhasana डायबिटीज़ मरीज़ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसको करने से आपके स्प्लीन के हार्मोन रिलीज़ होते हैं, स्टिमुलेट होते हैं। आपका जो इंसुलिन हार्मोन है वो स्रावित होता है, यानी कि वो निकलता है। इंसुलिन हार्मोन के निकलने से डायबिटीज़ कंट्रोल होती है। तो इस आसन को ज़रूर से ज़रूर अपनी दिनचर्या में शामिल करें। कोशिश करें कि आप इस आसन को कम से कम चार से पाँच बार दस से पंद्रह सेकंड के लिए दोहराएं और जितना हो सके उतनी देर तक इस आसन को करें। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। फिर मिलेंगे कुछ नई वीडियो के साथ।